हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं क्लास सिक्स के चैप्टर नंबर सेवन को, जो कि है a pact with the sun. ये कहानी बताता है एक छोटी बच्ची सईदा और उसकी माँ के बारे में। सईदा की माँ बहुत बीमार थी, उन्हें बुखार, खांसी, बॉडी एक यानी शरीर में दर्द, पेनफुल जॉइंट्स यानी जोड़ों में दर्द और ना जाने कितनी बीमारियाँ थीं। बहुत सारे अलग अलग फिजिशियंस के द्वारा हर सप्ताह जांच कराने के बाद भी कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं दिख रहा था। और उल्टा उन क्वैक्स यानी नीम हकीम, ऐसे डॉक्टर जिनके पास डिग्री नहीं होती, वो सिर्फ एक्सपीरियंस के बेस पर काम करते हैं, उन्होंने बोल दिया कि आप नॉर्मल खाना भी मत खाइए। और उन लोगों ने ये एडवाइस किया कि आप एक छोटे से बंद कमरे में रहिए जहाँ पर ना ही धूप आए और ना ही हवा आए, यानी सूरज की रोशनी ना पड़े। ऐसा करने के बाद सईदा की माँ की तबीयत और क्रिटिकल यानी गंभीर हो गई, क्योंकि उन्हें तो जिन चीज़ की ज़रूरत थी उन्हें वही चीज़ उन डॉक्टर से मना कर दिया। तबीयत गंभीर होने के बाद उनके रिलेटिव्स और नेबर्स आने लगे और उन्होंने कहा कि आपको एक स्पेशलिस्ट यानी अच्छे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। सईदा की माँ गरीब थी, लेकिन वो जानती थी कि जीवन पैसों से ज़्यादा मूल्यवान है, इसलिए उन्होंने अपने कुछ ट्रिंकेट्स, ट्रिंकेट्स का अर्थ हुआ कुछ गहने को बेच दिया ताकि उस डॉक्टर के फ़ीस को पे कर सके और उसके बताए गए जो मेडिसिन है उसे वो खरीद सके। स्पेशलिस्ट कुछ दिन बाद आ जाते हैं, वो उनको एग्जामिन करते हैं और उसके बाद एक अच्छी दवाई बताते हैं, बट वो दवाई थोड़े महंगे भी होते हैं। डॉक्टर ने कहा कि आपको जो चीज़ भी पसंद है आप वो खा सकती हैं, लेकिन आपके लिए जो बहुत ज़रूरी है वो है कि आपको फ्रेश एयर और सनलाइट मिले। इसके लिए डॉक्टर एडवाइस करते हैं कि आप अपने रूम को शिफ्ट करके कैसे बड़े रूम में चले जाइए जहाँ पर खिड़कियाँ और दरवाजे हो, जहाँ से फ्रेश एयर और सनलाइट आ सके। फिर डॉक्टर ने कहा कि आपको रोज़ सुबह आठ से नौ यानी एक घंटे के लिए धूप में बैठना है, क्योंकि धूप और फ्रेश एयर आपके लिए दवाई से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर के इस एडवाइस को कुछ लोगों ने अपोज किया और कहा कि आपको पहले से बहुत ही ख़राब खांसी है, यानी अगर आप धूप में जाती हैं और वहाँ पर एयर भी आपको मिलता है तो आपकी खांसी बढ़ जाएगी। इसी पर एक्सपीरियंस लेडी भी कहती है कि हाँ, आपको बाहर नहीं जाना चाहिए, बट सईदा की माँ किसी की बात नहीं सुनती है। सईदा की माँ का रूम एक बड़े कमरे में कर दिया जाता है और वो कहती है कि वो पर डे एक घंटे कम से कम धूप में बैठेंगी। लेकिन उस समय का मौसम कुछ ऐसा था कि बादल से पूरा आसमान घिरा हुआ था और सूरज की रोशनी नहीं आ रही थी और इस वजह से वो बाहर नहीं बैठ पाती है। तो सईदा की माँ भगवान से कंप्लेन करते हुए कहती है कि हे भगवान, क्या आपने सूरज को ऑर्डर दिया हुआ है कि वो इसी तरह छुपा रहे और अब क्या आप नहीं चाहते हैं कि मैं क्योर यानी ठीक हो जाऊं? अब सईदा की माँ की ये जो लेमेंट थी यानी ये जो शोक था, इसको सईदा सुन लेती है और उसके बाद आफ्टरनून के वक्त में वो देखती रहती है आसमान में, तो उसको हल्की सी किरण दिखाई देती है। वो आ करके अपनी माँ को बोलती है कि माँ बाहर देखो, सूरज की रोशनी हल्की हल्की आ रही है। लेकिन वहाँ पे जो लोग रहते हैं वो मना कर देते हैं कि नहीं, आप बाहर मत जाइए क्योंकि धूप बहुत कम है और ज़्यादातर ठंडा हवा चल रहा है, इससे आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। सईदा थोड़ा उदास हो जाती है और अब जो कि शाम होने को था तो सूरज के जो थोड़े बहुत किरणें दिख रहे थे अब वो भी धीरे धीरे जा रहे होते हैं। तो सईदा उन किरणों यानी रेज से बोलती है कि कल सुबह आप जल्दी आइएगा और खूब ब्राइटनेस और वार्मथ यानी कि गर्मी लेकर आइएगा। उन सन रेज ने सईदा से प्रॉमिस कर दिया कि ठीक है, हम लोग कल सुबह जल्दी आ जाएंगे, इससे तुम्हारी जो बीमार माँ है उनकी मदद हो जाएगी। अब अगली सुबह सारे सूरज की किरणें बहुत ही कीन यानी उत्सुक रहते हैं जल्दी धरती पर जाने के लिए, क्योंकि उन्होंने सईदा को वादा किया था। लेकिन सूरज कहते हैं कि देखो आज भी हमारी छुट्टी है, हम लोग आज भी धरती पर नहीं जा सकते हैं क्योंकि बादलों ने हमारा रास्ता जाम करके रखा है। तभी जिस किरण ने सईदा को प्रॉमिस किया था कि वो आएगा सुबह सईदा के आंगन में, तो वो कहता है कि सर मैं यहाँ नहीं रुक सकता हूँ क्योंकि मैंने सईदा को वादा किया हुआ है, मैं इस बादल के बीच में छेद करके सईदा के आंगन में जाऊँगा। इसे सुनने के बाद जितने भी सूरज की किरणें थे सबने रिवोल्ट यानी विद्रोह कर दिया कि हाँ हमारा ऑनर का यानी सम्मान का सवाल है, हम लोग नीचे जाएंगे, वरना धरती के लोग क्या बोलेंगे कि हम स्वर्ग वाले यानी स्वर्ग में रहने वाले झूठे हैं। अब सारे सूरज की किरणों ने बादल के पे एक जगह पर फोकस किया तो उसकी गर्मी से बादल स्कैटर्ड यानी यहाँ वहाँ होके हट गए। अब सारे सूरज की किरणें धरती पर पहुंची, लेकिन उन्हें पहुंचने में थोड़ा लेट हो गया था। सईदा देखती है कि सूरज की किरणें एक झुंड बना करके नीचे धरती पर पहुंच रहे होते हैं, तो उसे देख करके सईदा का दिल मानो लेफ्ट यानी खुशी से उछल रहा था। सईदा चिल्लाती है, अम्मा अम्मा बाहर आओ, सूरज आ गया है। अब सईदा की माँ से सुनने के बाद उनकी आंखों से मानो ग्रेटिट्यूड के आंसू आ रहे होते हैं, यानी कि एक थैंकफुलनेस के आंसू आते हैं। अब वो बाहर चारपाई बिठा करके उस पर बैठ जाती हैं और सूरज की जो गर्माहट रहती है उसे पूरे अपने बॉडी को मानो वार्म कर रही होती हैं। अभी लगभग एक महीने हो गए थे तब से जो है सईदा की माँ सूरज में नहीं बैठी थी। अब उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है, मानो कि एक नई दुनिया में वो आ गई हों। फिर वो अपनी बेटी यानी सईदा को देखते हुए उसे किस करती है, क्योंकि सईदा भी उस उनके साथ ही धूप में बैठी हुई रहती है। सुबह की धूप और फ्रेश एयर से मानो लग रहा था कि आसपास में जो फूल थे उनमें भी एक नई सुगंध आ गई थी और जितने भी चिड़िया थे वो चैंटेड यानी कि गा रहे थे, जप रहे थे एक अलग ही धुन को। अब धीरे धीरे इस तरह सईदा की माँ अब बेहतर फील कर रही थी, वह अब रिकवर्ड हो गई थी पूरी तरीके से। लेकिन अब भी वो डॉक्टर के इस एडवाइस को मानती थी और दिन में एक घंटे सूर्य में बैठ करके फ्रेश एयर को हमेशा लेती थी। तो ये था इस कहानी में। इस कहानी में कोई मोरल नहीं था, बट एक बात सच बताई गई है कि सुबह की धूप और फ्रेश एयर से हमारे बॉडी को बहुत लाभ होता है, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। तो यहाँ पे सईदा के माँ के बारे में एक कहानी था कि उनके बीमार होने की वजह से कितने डॉक्टर्स ने उनको चेक किया, बट बाद में जा कर के एक अच्छे डॉक्टर से दिखाने के बाद उसकी एडवाइस फॉलो करने से सईदा की माँ आखिरकार स्वस्थ हो गई। तो कहानी में सिर्फ इतना ही था। आशा करूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दे, दोस्तों से शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में।